हेलो एवरिवन, वेलकम टू वाउ मुमी, आज हम बना रहे हैं लसन के पराठे, ये हरे लसन के पराठे और साथ में हरी चट्नी, ये भी लसन की चट्नी है, ये किस तरीके से बनाते हैं मैं आपको दिखाती हूँ, पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आठा गुन लेंगे आठे में हम नमक दालेंगे, नमक को और आठे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम पानी दालेंगे, ये हमारा आठा गुन के रेडी हो गया है, नॉर्मल रोटी का आठा गुनते हो वैसे ही गुनना है, और इसे हम साइड में रख दे पराठा बनाने के लिए हम हरे लसल ले लेंगे इसे हमने अच्छे सा वाश कर लिया है अब सिर्व हम इसके पते ले ले लेंगे और इसे साइड में रख देंगे अब इसे एकदम बारी चॉप करेंगे हम इस तरीके से लसन के पते काट लेंगे अब इसे एक बावल में निकाल लेंगे हरे लसन में हम एक चमच हल्दी दालेंगे एक चमच रैड चिली पाउडर दालेंगे आदा स्पून नमक दालेंगे हमने आटे में नमक दालेंगे इसके लिए थोड़ा ही नमक दालेंगे इसमें देसी घी दालेंगे हम दो चमच इसे पराटे का बहुत अच्छा टेस्ट आता है आप सादा घी या तेल भी यूज़ कर सकते अब इन सब चीजों को अच्छे सा मिक्स करके साइड में रख देंगे घी दालने के बाद भी हम इसमें थोड़ा तेल आड करेंगे यह 2 बड़े स्पून हमने तेल भी दालें त्यूकर हम इसे पराट पर लगाना है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे साइड में रख देंगे हम थोड़ी देर के लिए अब जो लसं थे उसमें थोड़े लसं हम ले लेंगे इसके आगे का रूट हम निकाल ले आप जैसे पराठा बनाते हैं उस हिसाब से लीजिए यह हमने मैदा लिया है हमने यह आटा गुंगा है गहु काटा और ड्राय आटे के लिए हमने मैदा यूज किया है इसे एक दम क्रिस्पी परत बनेगे आपकी हम मैदा लगाएंगे और इसे बेल लेंगे यह अपने बड़ी रोटा बेल लिए अब मसाला रैडि रेड़ी आपके दाल देनेगे इसमें अब इसमें मैदा डस्ट करेंगे अ dab इसे रोल कर देंगे रोल करने के बाद हम इसे दबा लेंगे अब इसे सेंटर से हम कट कर देंगे अब इसे मैदा थोड़ा डस्ट करेंगे और इसे अपोजिस साइट से हम राउंड घुमाएंगे इस तरी के से हम राउंड घुमाते जाएंगे और इसे लास में आप नीचे टक कर देंगे, आप इसे हम बेल लेंगे, इसके बहुत अच्छे लेयर्ज निकलेंगे, और हर तरफ आपका मसाला जाएगा, आपको ज्यादा कॉंटेटी में मसाला दालने की ज़रूरत नहीं है, अब इसे मैं आपको सेख के दिखाती हूँ, अब हम एक तवा रख लेंगे, और इसमें हम हमारा पराठा दाल देंगे, शेखने के लिए, अब इसे हम पलट देंगे, जब यह दूसरी साइट से भी हो जाएगा, तो हम इसे पलट देंगे, आपको मीडियम गैस पर आराम से इसको फ्राइ करना है, ताकि आपका लसन अच्छे से पक जाए, अब इसमें हम घी अपलाए करेंगे, अब इसे हम दबा-दबा के अच्छे से फ्राइ करेंगे, अब इसे हम पलट देंगे, आपको मीडियम गैस पर इसे धीरे-धीरे सेखना है, ताकि इसमें अच्छा टेस्ट आए, इससी तरह के से हम सारे परठे बना लेंगे, इसकी एक एक लेयर आपको मिलेगी, अलग-अ मैं आपको इसे सर्फ करके रिखाती हूँ, यह हमारे लसन के परठे रेडी हो गए, साथ में चटनी, और यह अंडे की कतली है, एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, आप इस तरीके से जरूर बनाएए परठे, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, तो इसे लाइ जसे सिर्फ में आती है, एक बहुत आती है, और एक लगजा है, धिरा हमारे छको मेरी रेडी है, खबला अपको मेरी हो आपको मेरी रेसितक बझे क्वेसी परठे और दो से बंदेड़ा ह样 से परएए